नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। लोकसभा चुनाव के बीच Rahul Gandhi कांग्रेस नेता काफी जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आ रहे हैं, चुनाव प्रचार जोर शोर से करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दूं कि आज सोमवार को एक बार फिर से Rahul Gandhi Raebareli में सभा को संबोधित करने पहुंचे हैं और इसी बीच जब सभा को उन्होंने संबोधित किया, जब सभा खत्म होने लगा तो काफी सवाल उठते हुए नजर आए। अब ये सवाल क्या है ये आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लोकसभा चुनाव के बीच कांग्रेस नेता Rahul Gandhi Raebareli में जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इस दौरान वह सोमवार यानी कि आज फिर Raebareli में रैली करने पहुंचे हैं। जब राहुल का संबोधन खत्म हो गया तो भीड़ ने उनसे जोर-जोर से सवाल पूछना शुरू कर दिया। भीड़ बार-बार एक ही सवाल दोहरा रही थी कि Rahul Gandhi शादी कब करेंगे। जब राहुल ने भीड़ को जोर से आवाज लगाते सुना तो उन्होंने अपने आसपास खड़े लोगों से पूछा कि भीड़ क्या सवाल पूछ रही है। जब खुद ही उन्हें सवाल सुनाई दे गया तो उन्होंने कहा अब जल्द ही करनी पड़ेगी। आपको बता दें कि केरल के वायनाड से सांसद कांग्रेस नेता Rahul Gandhi इस बार दो लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। उनकी वायनाड सीट पर पहले ही मतदान हो चुका है। इसके अलावा वह यूपी की Raebareli seat से भी इंडिया ब्लॉक के उम्मीदवार है। इस सीट पर 20 मई को वोटिंग होनी है। Rahul Gandhi के अलावा प्रियंका गांधी ने इस लोकसभा सीट को जीतने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। प्रियंका ने तो बकायदा Raebareli के लिए एक विशेष अभियान लॉन्च किया है, जिसमें वह एक दिन में करीब 16 गांवों का दौरा कर रही हैं। इस बीच यह भी बताया जा रहा है कि 17 मई को Raebareli में Rahul Gandhi और अखिलेश यादव की साझा रैली भी होने वाली है। हाल ही में कांग्रेस नेता और समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश के कन्नौज में इंडिया ब्लॉक के बैनर तले मेगा रैली की थी। सपा की इस रैली में इंडिया ब्लॉक के कई बड़े नेताओं ने शिरकत की थी और केंद्र सरकार पर निशाना भी साधा था। राहुल ने कहा था कि उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन का तूफान आ रहा है। बीजेपी की देश में सबसे बड़ी हार यूपी में होने जा रही है, आप लोग लिख कर ले लो। तो जैसा कि आपने सुना, Rahul Gandhi जोर शोर से चुनाव प्रचार प्रसार करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको ये भी बता दूं कि सोमवार को चुनावी सभा करते हुए नजर आए तो उसी बीच लोगों ने उनसे काफी सवाल पूछते हुए नजर आए। आपको ये भी बता दूं कि सवाल ये पूछ रहे हैं कि आखिर Rahul Gandhi शादी कब करेंगे। इस पर Rahul Gandhi ने कहा कि जल्द ही शादी करने वाले हैं। और आपको ये भी बता दूं कि प्रियंका गांधी जो Rahul Gandhi की बहन है, वो भी लगातार 16 गांवों में चुनाव प्रचार प्रसार करते हुए नजर आ रही हैं और जोर शोर से चुनाव को लेकर लगी हुई है। अब आगे ये देखना होगा कि आखिर किसकी हार और किसकी जीत होती है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें।
यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।